जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल agri journey में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं कि आपके जो कॉलेज का Allotment latter है वो कैसे आप चेक करेंगे, Allotment latter कब आएगा, तो और दोस्तों आपको जो Allotment latter आएगा इसके बाद आपको एम एम पी ऑनलाइन के पोर्टल पर कैसे फ़ीस जमा करानी है, कौन सी रिसिप्ट प्राप्त होगी, उसकी कितनी फ़ोटो कॉपी करानी है, है ना। और दोस्तों आपको कॉलेज कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, तो इन सब के बारे में दोस्तों हम विस्तार से चर्चा करेंगे कि कौन कौन किस फ़ोटो कॉपी कौन सी रंगीन प्रति में लेके जानी है, कौन सी ब्लैक एंड वाइट में लेके जानी है, तो इन सब के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, इनका पूरा क्राइटेरिया आपको समझाएंगे, है ना। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। दोस्तों आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल में जुड़ सकते हैं, वहाँ पे मैं ये पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप डॉक्यूमेंट्स का क्राइटेरिया देख सकते हैं, है ना। तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं सबसे पहले तो सबसे पहले जानते हैं कि जैसा कि आपको पता है कि आपका Allotment latter दोस्तों नौ से तेरह तारीख के बीच में आपका Allotment latter आने वाला है, ठीक है। तो अब दोस्तों जैसे कि नौ से तेरह के बीच आपका Allotment latter माना कि कल आपके Allotment latter आने वाले, तो Allotment latter आए तो उनको कैसे चेक करें, तो दोस्तों आपकी जो जीमेल आईडी, जो आपकी जीमेल आईडी है, तो दोस्तों आपकी जीमेल आईडी पे एक मैसेज आएगा, तो उन मैसेज से आपको लिंक सीधा आपकी क्रिप्स ऑनलाइन की वेबसाइट आपकी लिंक ओपन हो जाएगी। तो उसके बाद क्या करें, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपका यूज़र आईडी और आपको पासवर्ड डालना है, ठीक है। यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको डालना है। उसके बाद आपको नीचे आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ वो दिख जाएगा आपको कि आपको वो कॉलेज जैसे कोई जे एन के भी जिसको अलॉट हुआ है तो उसको वो दिख जाएगा नीचे कि भाई जे एन के भी पेमेंट में अलॉट हुआ है या फ्री सीट्स में अलॉट हुआ है, है ना। तो ये आपको पूरी जानकारी इसमें दिख जाएगी भाई कि कौन सा कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है, ठीक है। अब अपने को कॉलेज में Allotment latter आ गया है, तो अब अपने को क्या करना है भाई, अगर अपने को अपग्रेड करवाना है, ठीक है, इनने ये भी मेंशन कर रखी है अगर अपने को अपग्रेड करवाना है तो आपने अपग्रेड फर्स्ट राउंड में ही होगा, सेकंड राउंड में अगर कोई चाहे तो अपग्रेड करवाए तो नहीं करवा सकता, तो आपको अपग्रेड दोस्तों फर्स्ट राउंड में ही करवाना होगा, ठीक है। अब अपग्रेड वाले को क्या करना है, तो अपग्रेड वाले को दोस्तों क्या करना है कि भाई जैसे ही अपग्रेड होगा आपका कॉलेज, आपको पहले तो जो कॉलेज अलॉट होगा वहाँ पे आपको जाना पड़ेगा डॉक्यूमेंट्स लेके। तो अब वहाँ पे कॉलेज में अगर आप डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे तो वहाँ पे क्या होगा, तो वहाँ पे आपको कॉलेज वालों से आप बोले कि सर मैंने अपग्रेड करवाना है, ठीक है। तो अपग्रेड करवाने पे आप क्या करेंगे भाई, आप अपग्रेड करवाने की आपको एक फॉर्म देंगे, तो आपको वो फॉर्म भरना पड़ेगा, ठीक है। फॉर्म भरना पड़ेगा, फॉर्म जमा करना पड़ेगा, तो फिर आपको वो डॉक्यूमेंट्स आपके अपग्रेड के लिए लगा देंगे, ठीक है। फिर अपग्रेड का कैसा पता चलेगा कि भाई अपग्रेड होगा, तो जब सेकंड राउंड का रिजल्ट आएगा, ठीक है, जब आपका सेकंड राउंड का रिजल्ट आएगा, ठीक है, तो जब आपका सेकंड राउंड का रिजल्ट आएगा तो आपको ऑटोमेटिक पता चल जाएगा कि हमको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, ठीक है। फिर वो कॉलेज वाले आपको कॉल करेंगे कि भाई आपको ये कॉलेज अलॉट हुआ है, आप इधर जा सकते हैं, इतनी फीस लेके इतना ये सब लेके आप इधर कॉलेज में जा सकते हैं, आपको ये कॉलेज अलॉट हुआ। अगर कॉलेज अलॉट नहीं होगा तो वो आपको खुद ब खुद कॉलेज वाले, जो कॉलेज आपको पहले मिला था वो कॉलेज वाले आपको कॉल करेंगे कि आप ये डॉक्यूमेंट्स इतने आप यहाँ के आप आके आप जमा करवाएँ, ठीक है। तो ये आपके दोस्तों अपग्रेड की प्रोसेस हो गई। अब जानते हैं कि हमको कॉलेज मिला Allotment latter के बाद, तो आप College allotment letter के बाद मिला तो आपको क्या रहता है कि भाई क्राइटेरिया वो देते हैं कि भाई अपने को फीस जमा करानी है उनके पोर्टल पर। तो आपको क्या करना पड़ेगा कि भाई कॉलेज जो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे आपको J N K B B college मिला, ठीक है, माना कि आपको कौन सा J N K B B college मिला, तो आपको क्या करना पड़ेगा भाई इनकी ऑफिशियल जो पोर्टल है उस पर जाके आपको पाँच हज़ार रुपये जमा कराने रहेंगे। पाँच हज़ार दोस्तों क्यों जमा कराते हैं आपको पता है भाई, पाँच हज़ार रुपये हम इसलिए जमा कराते हैं कि आपकी जो सीट है वो आपकी पक्की हो जाती है। पाँच हज़ार रुपये आप जमा करा देते तो आपकी सीट पक्की हो जाती है भाई, आप आपकी सीट कन्फर्म कर ली जाती है। अगर आप ये काम दो से तीन दिन के अंदर नहीं कराते हैं, वो एक क्राइटेरिया देंगे आपको, अगर ये काम आपसे दो से तीन दिन के अंदर नहीं कराते वो वो सूट जो आपकी वो सीट है वो दूसरे को अलॉट हो जाती है। तो इस बात का दोस्तों विशेष ध्यान रखें आप, है ना। अब क्या हुआ भाई, अपने आप कॉलेज गए तो ठीक है, आपने ना पाँच हज़ार की अपनी रिसिप्ट निकलवा ली। अब वो जो रिसिप्ट निकली है दोस्तों ध्यान रखें, जो रिसिप्ट निकली है उसकी दो से तीन फोटो कॉपी करवा ले आप, ठीक है, क्योंकि कॉलेज के टाइम पर वो रिसिप्ट लगती है, तो वो दो से तीन फोटो कॉपी आप उस उसकी रिसिप्ट की करवा ले, ठीक है। अब इसके बाद अपने को क्या करना है भाई, इसके बाद वो बुलाएंगे कॉलेज, तो अपने को कॉलेज जाना है, ठीक है। कॉलेज गए, वहाँ पे क्या करना है अपने को, अपने को आप जानते हैं डॉक्यूमेंट्स भाई, अपने को क्या क्या लेके जाना है कॉलेज जाना है तो, तो डॉक्यूमेंट्स दोस्तों उनके बारे में विस्तार से जानते हैं आपको, तो ठीक है, कौन सी रंगीन लेके जानी है, कौन सी ब्लैक एंड व्हाइट लेके जानी है। तो सबसे पहले दोस्तों का पूरा पूरा डॉक्यूमेंट्स का क्राइटेरिया दे रखा है, आप ये देख सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, कॉलेज का अलॉटमेंट लेटर की आपको रिसिप्ट निकलवानी है, ठीक है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। कॉलेज के जो अलॉटमेंट हुआ उसकी पूरी रिसिप्ट आपको निकलवानी है, उसकी कितनी चार फोटो कॉपी आपको लेके जानी है, ध्यान रखें दोस्तों, ये दिख रहा है, इन्होंने मेंशन कर रखा है भाई, उसकी चार फोटो कॉपी अपने को ये लेके जानी है। इसके बाद अपने को क्या करना है, इसके बाद फीस जमा की रसीद हो पाँच हज़ार रुपये। मैंने बोला जो उनकी ऑफिशियल पोर्टल पर आपने पाँच हज़ार रुपये जमा कराए उसकी रसीद आपको ओरिजिनल लेके जानी है और चार उसकी फोटोकॉपी अपने को करवा लेनी है, ठीक है, रंगीन नहीं करवानी है, नॉर्मल में ही आपको चार फोटोकॉपी करानी है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की रसीद, तो आपको जब आप कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने गए होंगे किसी भी कॉलेज में, तो आपको एक स्लिप मिली होगी, तो वो आपको ओरिजिनल लेके जानी, ध्यान रखिए, इन्होंने बोला है खुद, एक ओरिजिनल वो प्रति लेके जानी है और चार उसकी फोटोकॉपी अपने को करवा लेनी है, तो विशेष ध्यान रखें इन चीज़ों का, ठीक है। इसके बाद अपन बात, बात करते हैं अंक सूची की, मार्कशीट की। तो अपने ने क्या बोल रखा है इनने भाई, इनने बोल रखा है दसवीं की मार्कशीट है तो उसकी आपको चार रंगीन फोटो कॉपी लगेगी, चार चार, दसवीं बारहवीं और आपके पास पीएटी की अंक सूची आप देख सकते हैं, पीएटी की अंक सूची की चार रंगीन इनको करा लेना, अपने को दसवीं की भी चार करा लेनी है रंगीन, चार बारहवीं की भी करानी है, चार जो पीएटी की अंक सूची इसकी भी चार फोटो कॉपी रंगीन करा लेनी है भाई। पीए रंगीन फोटो कॉपी थोड़ी महंगी होती है पर करा लेनी है ना, इन्होंने मेंशन कर रखा है ये चीज़ को। अब स्थानांतरण प्रमाण पत्र, यानी आपका स्थानांतरण प्रमाण पत्र यानी आपकी बात कर रहा है ये किसकी, टीसी की, है ना, तो बात कर रहा है ये टीसी की, स्थानांतरण सर्टिफिकेट यानी ट्रांसफर सर्टिफिकेट। तो इसकी क्या बात कर इसकी भाई भाई बोल रहा है कि जो ओरिजिनल है वो अपने को लेके जाना है और चार इसकी फोटोकॉपी अपने को करा लेनी है, ठीक है, ये आपकी चार फोटोकॉपी आपको इसमें दिख रही होंगी। फिर बात करें चरित्र प्रमाण पत्र, ये आपका स्कूल से बनता है, आपको पता है भाई जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास की होगी, जहाँ से आपने ट्वेल्थ पास की होगी वहाँ से आपका ये चरित्र प्रमाण पत्र बनता है, जो आपकी क्लास टीचर रही रही होंगी वो ये बनाती है। तो आपको क्या करना रहेगा भाई, उसकी ओरिजिनल लेके जाना पड़ेगा, उसकी भी चार फोटोकॉपी लेके जानी पड़ेगी। इसके बाद गैप सर्टिफिकेट अगर लागू होता है तो, इन्होंने ये बात लिखी है, अगर गैप सर्टिफिकेट आपका लागू होता है तो वो भी आपको लेके जाना पड़ेगा, ठीक है, ये इन्होंने बात करी है भाई, चार फोटोकॉपी उसकी भी लेके जाने है अपने को।
गैप सर्टिफिकेट की। अगर आपके पास माइग्रेशन प्रमाण पत्र ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, अगर ये नहीं होगा तो आपको कॉलेज में एडमिशन नहीं दिया जाएगा, विशेष ध्यान रखें दोस्तों। तो इसकी भी आपको एक ओरिजिनल लेके जाना है और चार आपको इसकी फोटोकॉपी करा लेनी है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये काम अपने को पहले ही करा के रखने हैं ना, क्योंकि अपने को टाइम बहुत कम मिलता है, ये बात ध्यान रखिएगा दोस्तों, है ना। अब इसके बाद जाति जिसमें प्रवेश हुआ हो उसका प्रमाण पत्र, अगर आपकी किसी भी प्रकार का कृषक प्रमाण पत्र है, अगर किसी भी क्राइटेरिया जाति से आप प्रमाण पत्र रखते हो भाई एसटी का जाति प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र होते हैं, आप समझ रहे हो, ठीक है, तो वो भी आपको उसकी चार रंगीन फोटोकॉपी करा के रखनी है, ठीक है दोस्तों। उन्होंने जाति प्रमाण पत्र जो आपका है उसकी आपको चार रंगीन फोटोकॉपी करा लेनी है, विशेष ध्यान रखना दोस्तों। इसके बाद चिकित्सा, ब्लड ग्रुप, इसमें बड़ी समस्या आ रही है दोस्तों लोगों को कि बन नहीं रहा है। तो इसका दोस्तों मैं बता सकता हूँ ये कहाँ से बनेगा। जो आपका जिला अस्पताल होगा, जो आपका जिला अस्पताल है, तो ये जिला अस्पताल में आपका क्या होगा कि भाई ये जो सिविल सर्जन ऑफिस होते हैं जिला अस्पताल में, कौन से ऑफिस, सिविल सर्जन ऑफिस, ठीक है। जो सिविल सर्जन ऑफिस आपके हॉस्पिटल में होते हैं वहाँ पे जाके ये आपका सिविल सर्जन ऑफिस में ये आपका मेडिकल सर्टिफिकेट बनता है। वो कितने रुपए भाई आपका, आपको बीस रुपये का क्या रहेगा कि भाई अपने को बीस रुपये का ये, आ, वो एक फॉर्म लेना पड़ेगा, उसको भरना पड़ेगा और आपकी फोटो कॉपी, आप जब मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाने जाएँ तो आप क्या लेके जाएँ, फोटो को अपनी दो फोटो लेके जाएँ, ठीक है, विशेष ध्यान रखें दो फोटो और क्या करें, इसके बाद आपकी पीएटी की अंक सूची लेके जाएँ, विशेष ध्यान रखें दोस्तों, ये ना ये डॉक्यूमेंट्स आपके मेडिकल में लगेंगे। आपको क्या क्या करना रहेगा भाई, आपको पीएटी की अंक सूची लेके जानी पड़ेगी और दो फोटो, तो आपको वो फॉर्म आपका फिल कर दिया जाएगा और आपको ब्लड ग्रुप की जाँच भी अपने को करा लेनी है। तो इसकी भी चार फोटो कॉपी अपने को लगनी है और ओरिजिनल भी लगना है, ठीक है। अब बात करते हैं आय प्रमाण पत्र। तो आय प्रमाण पत्र दोस्तों नवीन होना चाहिए, विशेष ध्यान रखो ना, नवीन 2022 का आपका ये होना चाहिए, एक साल इसकी वैलिडिटी होती है, ठीक है, क्योंकि बदलता रहता है ये आय प्रमाण पत्र, तो आपको पता है। तो इसकी भी अपने को चार फोटोकॉपी इसकी भी करा लेनी है, ठीक है, है ना। अब बात करते हैं मूल निवास प्रमाण पत्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ध्यान रखें, अपने पिताजी का मत लगाएं, आपका खुद का है, अगर आप अट्ठारह प्लस के हो चुके हो तो आपका खुद का बनता है, विशेष ध्यान रखें। तो अट्ठारह प्लस के हो चुके हो तो इसकी भी आपको चार रंगीन फोटो कॉपी, विशेष ध्यान रखें दोस्तों, चार रंगीन फोटो कॉपी मूल निवास प्रमाण पत्र की अपने को लगनी है। इसके बाद पासपोर्ट साइज फोटो भी लगनी है, आठ, इन्होंने ये मेंशन कर रखा, आप देख सकते हैं, आठ आपकी फोटो कॉपी पासपोर्ट साइज, आपका फिर आधार कार्ड भी लगना है, चार फोटो कॉपी आधार कार्ड की भी। ये पासबुक इन्होंने ये इसको विशेष बिल्कुल ध्यान न दें आप, क्योंकि बैंक की मानो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, आप किसी भी बैंक की आपकी पासबुक आपका खाता हो, आप अपनी पासबुक की फोटो कॉपी करा लें, चार बैंक में आपकी लगेगी, ठीक है, आप लेके जाएँ। आपको टाइम मिलता है डॉक्यूमेंट्स में उधर कॉलेज में वेरिफिकेशन के टाइम पर अगर किसी भी चीज़ की कमी पड़ती है तो वो टाइम देते हैं कि इतने समय में आप इसको बनवा लें, ठीक है। इसके बाद रैगिंग, ये आपका जो है ये कॉलेज में ही भरेगा, विशेष ध्यान रखें दोस्तों, ये आपका रैगिंग का इसकी भी चार फोटो कॉपी कॉलेज में ही लगती है, कोई दिक्कत नहीं है, तो आपको ये कॉलेज में ही फॉर्म भरा जाएगा, ठीक है। इसके बाद कोई अगर अन्य प्रमाण पत्र हो आपके पास, ई डब्ल्यू एस हो भाई, पी ई डब्ल्यू एस हो आपके पास, पी एच प्रमाण पत्र हो, तो ये इन सब की फोटो कॉपी भी आपको लेके जानी है, ठीक है, है ना, विशेष ध्यान रखें दोस्तों, चार चार इसकी फोटो कॉपी लगनी है, उन्होंने ये मेंशन कर रखा भाई, चार फोटो कॉपी आपकी इसकी लगनी है, ठीक है। इसके बाद समग्र आईडी, इसका विशेष ध्यान रखें, चार इसकी फोटो कॉपी लगती है समग्र आईडी की। महाविद्यालय की रसीद, ये भी कॉलेज में ही आपको हो जाएगा इसका। रिमार्क, ये कॉलेज की विशेषताएं होती हैं भाई, आपकी क्या क्या कॉलेज की विशेषताएं, रिमार्क भी ये कॉलेज में ही फिल हो जाता है, इसकी भी चार फोटो कॉपी लगती है ना।
तो ये दोस्तों पूरा क्राइटेरिया मैंने डॉक्यूमेंट्स का था बता दिया, कुछ ही अलग अलग होता है भाई, डॉक्यूमेंट्स सबके एक ही होते हैं। आप देख सकते हैं बालाघाट महाविद्यालय इसका भी एक ये अलॉट ये सीट का पूरा इन्होंने विस्तार से दे रखा है। तो ये सब क्राइटेरिया एक ही होते हैं, विशेष ध्यान रखें, सब डॉक्यूमेंट्स एक ही जगह लगते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बस ये क्या रहता है भाई अपन किसी कॉलेज, माना कि मैं जबलपुर जा रहा हूँ या ग्वालियर जा रहा हूँ, तो क्या रखते हैं भाई, जैसे कि अपने चॉइस फीलिंग में देखा होगा कि भाई अलग अलग क्राइटेरिया उन्होंने नोटिस बोर्ड पर चिपका के रखते हैं भाई, डॉक्यूमेंट्स को इस प्रकार से लगाएं, इसको ऊपर लगाएं, इसको नीचे लगाएं। तो ये बस एक क्राइटेरिया चेंज हो सकता है अलग अलग कॉलेजों का, है ना। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है भाई कि कौन से कॉलेज में क्या, बाकी जितने मैंने डॉक्यूमेंट्स ऊपर बताए वही डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल भी आप इन, इन, इन दूसरे नोट्स बोर्डों पर बिल्कुल ध्यान बिल्कुल ध्यान न दें, है ना। तो आप देख सकते हैं पूरा ये अलग रहा भाई, ये पूरा गंज बसोदा का रहा है, पूरा वही क्राइटेरिया आप देख सकते हैं, पूरा वही क्राइटेरिया है। ये रिसिप्ट आपको पाँच सौ रुपये की चॉइस फिलिंग के टाइम पे आपकी कटी होगी, ये उसकी बात कर रहा है। तो ये पूरा आपका उन्होंने पूरा ये मेंशन कर रखा, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। बाकी वही क्राइटेरिया डॉक्यूमेंट्स आप कंप्लीट करवा लें, नहीं हो तो जल्दी जल्दी डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट और इनकी फोटोकॉपी आप करा के बिल्कुल रख लें, ठीक है। तो आपका नौ से आपको पता है भाई नौ से तेरह में आपका अलॉटमेंट लेटर आने वाला है, ठीक है। तो विशेष ध्यान रखें, है ना। मैंने चेक करना ही बता दिया आपको किस प्रकार से चेक करना है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।